Hello everyone, welcome to IFS. तो आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट यहाँ पर है। अगर आप लोग पीजी करना चाहते हो, मतलब एमएससी करना चाहते हो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से, तो आपके लिए एक और चांस है कि आप पुणे यूनिवर्सिटी से अपना एमएससी कर सकते हो, सावित्रीबाई फुले पुणे यूनिवर्सिटी से। और यहाँ पर मैथमेटिक्स में जो एग्जाम होने वाला है उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे कि आपका जो पुणे यूनिवर्सिटी है कौन सा एग्जाम कंडक्ट करने जा रहा है, जिसके जिस एग्जाम को क्रैक करके आप वहाँ से एमएससी कर सकते हो। उसके साथ साथ हम लोग देखेंगे ना इस एग्जाम की डेट क्या है, एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट हुए हैं या लास्ट डेट क्या है, एग्जाम की फ़ी क्या होगी, और उसके साथ साथ यहाँ पर हम देखेंगे कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे कि मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के लिए पुणे यूनिवर्सिटी में अगर आप एमएससी करना चाहते हो तो टोटल कितने सीट्स अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बात आप लोगों को बता देता हूँ कि पुणे यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है और यहाँ का मैथमेटिक्स का जो डिपार्टमेंट है बहुत बढ़िया डिपार्टमेंट है। अगर आप सोच रहे हो कि सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी से अगर आप एमएससी करना चाहते हो तो बिल्कुल सही सोच रहे हो, आप लोग बिल्कुल एमएससी कर सकते हैं। बहुत बढ़िया जगह जगह है, यहाँ पर आपको बहुत सारा मैथमेटिक्स सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस सेशन को। तो आ जाते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ, जो कि सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ आप देख रहे हो या पुणे यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी किया गया है। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि देखो अब इस बार यूजी और पीजी प्रोग्राम के लिए ना एक एग्जाम कंडक्ट करने जा रहा है पुणे यूनिवर्सिटी, जिसका नाम है ऑनलाइन एंट्रेंस, कह सकते हो ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जामिनेशन OEE। और सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि ये वाला जो एग्जाम है ये कब होने वाला है। तो देखिए ऑनलाइन जो एग्जाम है 100 मार्क का होगा, जिसमें सारे क्वेश्चन एमसीक्यू होंगे। और इस एग्जाम को दो सेक्शन में डिवाइड किया गया, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में थोड़ा सा आप लोग देख सकते हो कि आपको क्या पूछा जाएगा। सेक्शन ए में आपको जनरल नॉलेज भी पूछा जाएगा, जनरल नॉलेज होगा, एप्टीट्यूड होगा, लॉजिक होगा, कॉम्प्रहेंशन होगा एज पर सिलेबस। और उसके साथ साथ आपका जो मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट हो सेक्शन बी में पूछा जाएगा। तो पहला वाला सेक्शन 20 मार्क्स के लिए होगा, दूसरा वाला सेक्शन 80 मार्क्स के लिए होगा। और यहाँ पर देखिए 100 मार्क्स का जो क्वेश्चन, तो 100 क्वेश्चन तो होंगे ही होंगे, उसके साथ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है। अगर मान लीजिए किसी क्वेश्चन को आप रॉन्ग करते हैं ना, तो उस केस में आपका 1/4 मार्क डिडक्ट कर लिया जाएगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर बात करते हैं। तो चलिए आ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका शेड्यूल, मतलब एग्जाम कब होने वाला है, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट कब है। देखो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि 20 अप्रैल से स्टार्ट हुआ, और लास्ट डेट की अगर मैं बात करूँ 10 मई है। तो अगर आप लोग पुणे यूनिवर्सिटी से एमएससी करना चाहते हो तो 10 मई से पहले, मैं तो कहूँगा अगर आपको अभी पता चल रहा है तो तुरंत अप्लाई कर दीजिए। और अगर एग्जाम की बात करूँ तो टेंटेटिव डेट दिया गया है, तो एग्जाम आपका जो है 14 जून से 16 जून के बीच में हो सकता है। 14, 15 या 16 जून किसी दिन आपका एग्जाम होगा। तो लगभग आपके एग्जाम के लिए कह सकते हो एक डेढ़ महीने का समय बचा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
तो आ जाते हैं सब, हम लोग बात कर लेते हैं कितने सीट्स अवेलेबल हैं किस कोर्स के लिए। हमें देखना है एमएससी इन मैथमेटिक्स। तो ये देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एमए और एमएससी इन मैथमेटिक्स। तो यहाँ पर आप देखिए एमएससी के लिए 60 सीट्स अवेलेबल है मैथमेटिक्स के लिए, और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं MSc in industrial mathematics and computing, इसके लिए 40 सीट्स अवेलेबल हैं। और अगर ये दोनों को हम लोग कंबाइन कर दे तो यहाँ पर आप ये कह सकते हो कि मैथमेटिक्स अगर आपका सब्जेक्ट है, अगर आपने ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स से कर रखा है तो आपके पास लगभग 100 सीट्स अवेलेबल हैं जो कि आप पुणे यूनिवर्सिटी में जाकर वहाँ से आप एमएससी कर सकते हो, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ जैसे कि आप प्योर एमएससी करना चाहते हो मैथमेटिक्स से, तो उस केस में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए मैथमेटिक्स के साथ, और उसके साथ BSc, BE, BTech with mathematics at least up to semester year, ठीक है। और अगर आप मान लीजिए एमएससी इंडस्ट्रियल मैथमेटिक्स से करना चाहते हो तो आपका बीएससी होना चाहिए सेकेंड ईयर तक एटलीस्ट, ठीक है। तो ये था आपके मतलब कह सकते हो कि दो तरह के कोर्सेस अवेलेबल हैं अगर आपका मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है, और टोटल हंड्रेड सीट्स अवेलेबल हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप लोग यहाँ से एमएससी करना चाहते हो तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि पुणे यूनिवर्सिटी एक बहुत बढ़िया यूनिवर्सिटी है। दस मई तक का आपके पास टाइम है, अगर आप लोग अभी तक नहीं अप्लाई किए तो जाइए अप्लाई करिए, ठीक है। और उसके साथ साथ मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को बता देता हूँ कि अगर आप लोगों ने अभी तक IFAS का ऐप नहीं डाउनलोड किया तो डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर एग्जाम से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन लाइक कट ऑफ पता करना है, पेपर एनालिसिस पता करना है, PYQ download करना है, और किसी लेक्चर को देखना है, वीडियो लेक्चर देखना है, टीचर हैंडआउट देखना है या क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, ये सारी चीज़ें आपको IFAS के ऐप में फ्री में मिलेंगी। अगर आप जैम, स्वेट या किसी भी एमएससी एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपने IFAS का ऐप नहीं डाउनलोड किया तो बहुत सारी चीज़ें आप लोग मिस कर रहे हो। एग्जाम से रिलेटेड छोटी से बड़ी जानकारी सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाइए, IFAS का ऐप डाउनलोड कर लीजिए और अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। ध्यान रखिए, रजिस्टर करते वक्त आपको एग्जाम क्या सेलेक्ट करना है, IIT JAM Mathematics select कर लीजिए या तो CUET PG select कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट होता है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you so much.